संजय झा जी, आपने दोनों उप मुख्यमंत्रियों की बात सुनी होगी। दुष्यंत चौटाला और सचिन पायलट बता रहे हैं कि उनके राज्य कैसे लड़ रहे हैं कोरोना से और लॉकडाउन में क्या कुछ तैयारी उन्होंने की है। आपकी सरकार लॉकडाउन को लेकर क्या प्लान कर रही है? क्या आपको लगता है लॉकडाउन आगे बढ़ना चाहिए या आप चौदह तारीख को खत्म हो जाना चाहिए? संजय जी।
जी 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 मुख्यमंत्री कंसल्ट सारे डॉक्टरों से कर रहे हैं, जो जो स्पेशलिस्ट हैं या जो फीडबैक ले रहे हैं, जो क्या स्थिति है। जो अभी तक क्योंकि कोई फाइनल डिसीजन तो हुआ नहीं है कि क्या होना चाहिए, मे बी अगले दो तीन दिन में डिसाइड किया जाएगा। लेकिन मेरा पर्सनल मत है कि पूरा लॉकडाउन खोलना आज के स्थिति में वो बहुत वाइबल नहीं लगता है। पार्सल लॉकडाउन खोल सकते हैं, कोई और तरीका हो सकता है कि एक ही साथ अगर चौदह तारीख के बाद लोग उतर जाएंगे सड़क पर या बाहर निकल जाएंगे, इतने दिन से घर के अंदर है, शायद परिस्थिति अच्छी नहीं रहे, तो कोई ना कोई मैकेनिज्म निकाला जाए जिसमें पार्सल खुले। अब बिहार में ही दस जिला अफेक्टेड है, तो कोई हॉटस्पॉट एरिया हो उसको कन्फाइंड किया जाए। इतना सारा मूवमेंट एक साथ ट्रेन वगैरह का हो जाएगा तो शायद दिक्कत हो जाए। स्कूल एक साथ ही सारा खोल देते हैं तो शायद समस्या हो जाएगी। तो मेरे ख्याल से अगले दो तीन दिन में कोई ना कोई एक लाइन लिया जाएगा सरकार के तरफ से। और मैंने बताया आपको कि मुख्यमंत्री जो भी कंसर्न लोग हैं सबके साथ संपर्क में है और सुझाव ले रहे हैं इस पर।
हरियाणा की सरकार की चिंता यह है, परेशानी यह है कि फसल काटने का समय है, बहुत बड़ा तबका जो फसल काटने में बड़ी भूमिका निभाता है वो माइग्रेट होके वापस अपने घरों की तरफ चला गया। बिहार की समस्या यह है कि वो लोग अगर काम पर नहीं है, यानी कि बिहार में है, उनकी आजीविका ठप्प पड़ी है, तो आपकी सरकार को उनके खाने पीने रहने हर चीज की व्यवस्था देखनी पड़ेगी। कितना तैयार है आप, कितनी बड़ी चुनौती है आपके लिए?
नहीं, बहुत क्लैरिटी आपके, आप जो जो मैं सुन पाया आपकी बात, मैं पूरा क्लियर नहीं सुन पा रहा हूं, लेकिन ये है कि बड़ी संख्या में बाहर से लोग बिहार में आए और आप देखें कि मैं अभी कोई पॉलिटिकल बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन दो तीन दिन तो हम लोगों के लिए बहुत बड़ी समस्या हो गई कि एक साथ ही इतने लोगों का आना हो गया बिहार के अंदर। लेकिन बिहार सरकार ने एक काम ये किया मुख्यमंत्री ने कि इमीडिएटली जितने हमारे स्कूल्स हैं पंचायत में, वहां पर लोगों को करीब तीस हजार से ज़्यादा लोग, थर्टी थ्री थाउजेंड लोग उस स्कूल में जो बिहार के बाहर से आए थे और बाईस मार्च के बाद आए, उनको क्वारंटाइन में रखा हुआ है और उसमें भी जिनको सिम्टम दिखाई पड़ रहा है उनका इमीडिएटली जांच कराया जा रहा है। भगवान के कृपा से पिछले दो दिन में कोई पॉजिटिव नहीं आया है और अभी तक थर्टी टू पॉजिटिव आया है और इसमें एक मुंगेर से था जो अकेला आदमी ने चौदह आदमी को संक्रमित कर दिया है।
तो वो और फेज वाइज हम लोग जांच कर रहे हैं, अराउंड 500 से ऊपर पर डे जांच होता है। तो अभी तो जो लोग आए हैं बाहर से, उसमें जो देश के बाहर से आए उसमें से लार्जली सबका जांच हो गया, और जो देश में के अंदर से आए उसमें खास करके मुंबई, केरल, कर्नाटक और दिल्ली, ये चार को सरकार मान रही है कि ज़्यादा संक्रमित वाला एरिया है, तो वहां से जो लोग आए हैं उनका जांच प्रायोरिटी में कराया जा रहा है।
लेकिन बहुत से लोगों का कहना यह कि बिहार में तो जांच हो ही नहीं रहा ढंग से शायद, वरना और केस सामने आ जाते। क्या वाकई आपको लगता है ऐसा है?
नहीं, अब मैं तो अभी ये तो एक आ, मैंने बताया आपको कि लगभग साढ़े पाँच सौ जांच पर डे हो रहा है। इनिशियल स्टेज में तो हर एक जगह प्रॉब्लम था, बिहार की क्या बात, दुनिया में सब आप देख रहे हैं जो जो बेस्ट मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर वाले कंट्री है उनका क्या हाल था, लेकिन बिहार में और मिनिमाइज करके रखा है। आज के डेट में 4000 से ज़्यादा 4200 के आसपास जांच हो गया है और एवरीडे साढ़े पाँच सौ छः सौ जांच हो रहा है और पाँच छः लोग ठीक होकर भी चले गए हैं, एक डेथ हुआ है बिहार में। तो मैंने लार्जली चीज़ें कंट्रोल में लग रही हैं बिहार में।
लेकिन मैं देख रहा हूं, सब लोग भी इस चीज को नोट कर रहे होंगे कि सारी सरकारें सामने आकर रिपोर्ट रख रही हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, हरियाणा के मुख्यमंत्री रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, यूपी के मुख्यमंत्री रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं।
आवाज नहीं बिल्कुल।
नीतीश कुमार जी वो दिखाई नहीं पड़ रहे, क्यों?
नीतीश कुमार थोड़ा क्वाइट वर्क, नीतीश कुमार थोड़ा क्वाइट वर्कर है, वो मे भी सबका अपना अपना तरीका होता है, वो ओल्ड स्कूल के पॉलिटिशियन हो सकते हैं, वो पॉसिबल है कि अपना काम क्वाइटली करते हैं। और जहां तक बिहार के लोगों को मैसेज देने की बात है, वो उन्होंने मैसेज भी दिया है, लोगों को दो बार एड्रेस भी किया है। और इसका प्रभाव यह है कि बिहार के गांव में आपको आश्चर्य लगेगा, लेकिन सच्चाई है कि बिहार के गांव में लगभग 98-99% लोगों ने लॉकडाउन को आज तक माना है और मुख्यमंत्री के और प्रधानमंत्री के अपील को लोगों ने उनको एड्रेस किया है। और क्योंकि सुबह से शाम तक वो इंगेज रहते हैं, हम लोग देख रहे हैं उनको। हाँ, उनका तरीका में भी डिफरेंट है, वो बहुत बोलते नहीं हैं, अपना काम में लगे हुए हैं, लेकिन पिछले 15-16 दिन से लगातार, चाहे वो बिहार के डॉक्टर हो, चाहे जब भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हुआ है, सारे चीज़ को पहली बार बिहार के, आपको पता है कि बिहार के बाहर इतनी बड़ी संख्या में लोग रहते हैं और पिछले कल ही उन्होंने करीब एक लाख लोगों के अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र किया। शायद ये पहला स्टेट था जो स्टेट के बाहर भी जो लोग रहते हैं उसको भी कुछ हेल्प करने का कोशिश किया है, क्योंकि इसका प्रॉब्लम का स्केल इतना बड़ा है, लेकिन वो मॉनिटर कर रहे हैं बहुत क्लोजली सारे चीज़ों।